PCS current news में अभी की खबर है adhunik hindi के पितामह Bhartendu harishchandra. आज adhunik hindi sahitya के पितामह कहे जाने वाले महान साहित्यकार Bhartendu harishchandra की जयंती है। तो आइए जानते हैं Bhartendu harishchandra के बारे में। Bhartendu harishchandra को adhunik hindi sahitya का जनक और हिंदी natak ke pravartak के रूप में जाना जाता है। उन्होंने हिंदी भाषा के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया और इसे जनमानस की भाषा बनाने के लिए कई साहित्यिक और सांस्कृतिक प्रयास किए। Bhartendu harishchandra का जन्म 9 सितंबर 1850 को काशी के एक संपन्न वैश्य परिवार में हुआ था। उनके पिता गोपाल चंद्र एक अच्छे कवि और गिरधर दास उपनाम से कविता लिखा करते थे। भारतेंदु महज पांच वर्ष के थे जब उनकी माता की मृत्यु हो गई और महज दस वर्ष के थे जब उनके पिता की मृत्यु हो गई। गौरतलब है कि भारतेंदु जी ने हिंदी भाषा को साहित्यिक मान्यता दिलाने के लिए कविता, नाटक, निबंध और गद्य साहित्य लिखा। उनके नाटक सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों पर आधारित थे, जैसे कि वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती और भारत दुर्दशा आदि। बता दें कि उन्होंने हिंदी पत्रकारिता की भी नींव रखी थी। उनके द्वारा प्रकाशित कवि वचन सुधा और हरिश्चंद्र चंद्रिका जैसे पत्र महत्वपूर्ण माने जाते हैं। भारतेंदु के लेखन में देशभक्ति और समाज सुधार की भावना प्रमुख थी। उन्होंने अंग्रेजों के शोषण और भारतीय जनता की पीड़ा को अपने साहित्य में उकेरा। भारतेंदु ने हिंदी भाषा को सरल और जनमानस की समझ में आने योग्य बनाने पर जोर दिया, जिससे हिंदी का साहित्यिक विकास हुआ। मात्र 35 साल की उम्र में 6 जनवरी 1885 को इनका निधन हो गया। Bhartendu harishchandra का जीवन काल भले ही छोटा था, लेकिन उन्होंने हिंदी भाषा और साहित्य में जो योगदान दिया वह आज भी प्रेरणादायक है। बता दें कि भारतेंदु काल का नाम Bhartendu harishchandra के नाम पर ही रखा गया, क्योंकि इस दौरान उनके नेतृत्व में hindi sahitya का व्यापक विकास हुआ। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में कौन सी रचना Bhartendu harishchandra की नहीं है? विकल्प ए वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती, विकल्प बी भारत दुर्दशा, विकल्प सी अंधेर नगरी या विकल्प डी ध्रुव स्वामिनी।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।